जय हिंद। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं झंडू पंचारिष्ट सिरप के बारे में। इसको कब, कैसे और क्यों इस्तेमाल करना चाहिए, इसको इस्तेमाल करने के बाद इसका क्या क्या फ़ायदा होगा, इसका क्या नुकसान होगा और इसका डोज क्या होता है। और साथ ही साथ आप लोग ये भी ध्यान देंगे कि ये एक झंडू पंचारिष्ट सिरप कितने प्रकार की समस्याओं में उपयोग में लाया जाता है। तो चलिए दोस्तों, बिना रुकावट के हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और जानकारी प्राप्त कर लेते हैं झंडू पंचारिष्ट सिरप के बारे में। तो सबसे पहले आप लोग ध्यान देंगे कि ये जो झंडू पंचारिष्ट सिरप आप लोग देख रहे हैं, यह एक प्रकार का कंप्लीट डाइजेस्टिव टॉनिक सिरप है। मतलब कि आप लोग इस झंडू पंचारिष्ट सिरप को उपयोग करेंगे तो आप लोगों के शरीर में कोई भी नुकसान देखने को नहीं मिल सकता है, क्योंकि यह एक प्रकार के आयुर्वेदिक डाइजेस्टिव टॉनिक सिरप है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि झंडू पंचारिष्ट सिरप एक संपूर्ण आयुर्वेदिक पाचक सिरप है, जिसमें पैंतीस आयुर्वेदिक तत्वों की शक्ति मिक्स किए गए हैं, जो कि सात प्रकार की समस्याओं को दूर करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। वो सात प्रकार की समस्याएं आप लोग कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं। और अगर कुछ इस प्रकार की समस्याएं पेशेंट में देखे, रोगी में देखे, तो आप लोग आसानी तरीका से इस झंडू पंचारिष्ट सिरप को उपयोग में ला सकते हैं। सबसे पहले आप लोग ध्यान देंगे कि ये जो झंडू पंचारिष्ट सिरप है, यह पाचन क्रिया को मजबूत करके पाचन शक्ति को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं और बार बार होने वाली पेट की तकलीफ़ों को तुरंत राहत देने के लिए इस झंडू पंचारिष्ट सिरप का उपयोग किया जाता है। जैसे कि एसिडिटी की समस्या होना या फिर गैस की समस्या हमेशा रहना या फिर बदहजमी जैसी समस्या अक्सर लोगों में देखने को मिलता है, ये आम बात है। तो उसको ठीक करने के लिए इस झंडू पंचारिष्ट सिरप का उपयोग किया जाता है। पेट फूलना और हमेशा कब्जियत रहना, इन समस्याओं को भी दूर करने के लिए झंडू पंचारिष्ट सिरप का उपयोग किया जाता है। कभी कभी आप लोग देखते हुए कि महिला और पुरुष दोनों में पेट फूलने की समस्या या फिर कब्जियत की समस्या ज़्यादातर देखने को मिलता है, तो उन समस्याओं को भी ठीक करने के लिए इस झंडू पंचारिष्ट सिरप का उपयोग किया जाता है। जैसे कि मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें घृत कुमारी आयुर्वेदिक जड़ी बूटी मिलाया गया है, इसी के कारण ये पाचन सुधारने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं झंडू पंचारिष्ट सिरप। और इसमें द्राक्षा भी मिक्स्ड किए गए हैं, जो कि एक आयुर्वेदिक मटेरियल ही आते हैं, जो कि एसिडिटी को दूर करने में काफ़ी ज़्यादा सहायक होते हैं। और मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें अजवाइन भी, जिसको हम लोग गांव घर के भाषा में जवाइन कहते हैं, वो भी इसमें मिक्स्ड किए गए हैं। इसी के कारण ये गैस से आराम देने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। और इसमें त्रिफला मिलाया गया है। त्रिफला मिलाने के कारण ही यह कब्जियत से राहत देने के लिए काफ़ी ज़्यादा Benefits होते हैं ये झंडू पंचारिष्ट सिरप। और इसमें लौंग का भी उपयोग किया गया है, इसी के कारण यह झंडू पंचारिष्ट सिरप पाचन बढ़ाने में, भूख लगाने में और खाना पचाने में भी उपयोगी होते हैं ये झंडू पंचारिष्ट सिरप। यह था कुछ इस प्रकार से झंडू पंचारिष्ट के उपयोग करने का तरीका। कुछ इस प्रकार से समस्या अगर आप लोगों के शरीर में देखे तो आप लोग इस झंडू पंचारिष्ट सिरप का उपयोग कर सकते हैं। यह था कुछ मुख्य फायदे इस झंडू पंचारिष्ट सिरप के। अब हम बात कर लेते हैं झंडू पंचारिष्ट सिरप के डोज के ऊपर। इसका डोज आप लोगों को कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। उससे पहले आप लोग ध्यान देंगे कि झंडू पंचारिष्ट सिरप आप लोगों को कम से कम एक महीना यूज करना होगा। बोले तो तीन से चार तीन से चार फाइल यूज कर ले आप लोग तो आप लोगों के लिए बेहतर रिजल्ट देखने को मिल सकता है झंडू पंचारिष्ट सिरप को। तो आप लोग ध्यान देंगे कि इसका डोज आप लोगों को कुछ इस प्रकार से देखने को मिल सकता है। इस झंडू पंचारिष्ट सिरप को आप लोग लगभग लगभग बीस साल या फिर उससे अधिक उम्र वाले पेशेंट में या फिर रोगियों में उपयोग करेंगे तो आप लोगों को बेहतर रिजल्ट देखने को मिल सकता है। जैसे कि अगर आप लोग इसको 20 साल या फिर उससे अधिक उम्र वाले रोगियों में उपयोग करते हैं तो दो चम्मच सुबह और शाम रोज़ाना उपयोग कराएंगे तो बेहतर होगा। और दो चम्मच दवा के साथ दो चम्मच पानी भी सुबह और शाम डेली आप लोग यूज करा देंगे तो आप लोगों के लिए बेहतर होगा। एम एल में आप लोग समझेंगे तो पंद्रह से बीस एम एल दवा, पंद्रह से बीस एम एल पानी सुबह और शाम डेली यूज में लाएंगे तो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे ये झंडू पंचारिष्ट सिरप। और इसमें फ्री में दिया गया है नित्यम आयुर्वेदिक वटी, मतलब कि इसमें टेबलेट वो भी सेम इसी प्रकार की समस्याओं में उपयोग किया जाता है, जो कि इसमें फ्री में दिया गया है। अब आप लोगों के मन में ये भी कन्फ्यूजन होगा कि जब इस झंडू पंचारिष्ट सिरप का आप लोग उपयोग करेंगे तो आप लोगों के शरीर में कुछ नुकसान देखने को मिलेगा कि नहीं। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि यह एक प्रकार का आयुर्वेदिक सिरप है जिसका आप लोगों के शरीर में अगर कोई फ़ायदा नहीं करेगा तो कोई नुकसान भी नहीं करेगा। आशा करता हूँ दोस्तों आप लोग इस वीडियो में इस झंडू पंचारिष्ट सिरप के बारे में इसका यूज, डोज और बेनिफिट अच्छी तरीके से आप लोगों को पता चल गया होगा। और आप लोग ध्यान देंगे कि इस झंडू पंचारिष्ट सिरप को डिलीवरी पेशेंट को उपयोग करने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर के सलाह अनुसार ही उपयोग करेंगे या फिर बच्चों में उपयोग करने से पहले आप लोग अपने डॉक्टर के सलाह अनुसार ही उपयोग करेंगे। एल्कोहल ग्रस्त रोगी आप लोग इस झंडू पंचारिष्ट सिरप को उपयोग ना करें, आप लोगों के लिए सेफ नहीं होगा। आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को इस झंडू पंचारिष्ट सिरप के बारे में कंप्लीट जानकारियाँ प्राप्त हो गई होगी। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हैं।